गाइस मेरे हाथ में जो ये चीज़ है, आपको क्या लग रहा है? कोई नोटबुक है, कोई डायरी है? देख लो। बिल्कुल नहीं गाइस, ये एक टैबलेट है एंड इसके लिए मैंने ये नोटबुक वाला कवर लगा रखा है, फ्लिप कवर, जो काफी ज्यादा प्रीमियम देखने को लगता है। इसके अंदर है Realme Pad mini tablet 8.7 inch के स्क्रीन साइज के साथ आता है। एक मिनी टैबलेट है जिसके ऊपर मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू दिया था आज से एक डेढ़ महीने पहले। एंड ये कवर जो है ना, ये स्पेशली इसके लिए मैंने मंगाया था, इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। तो पहले इस कवर को हटाते हैं, निकाल लेते हैं टैबलेट को। एंड जो चीज बताने वाला हूँ वो आपने थंबनेल टाइटल में देख लिया है, इसको करते हैं फिलहाल साइड। तो ये रहा गाइस हमारा Realme Pad mini tablet and ये मैंने खरीदा था ग्रे कलर में, दो कलर ऑप्शन में अवेलेबल है, ग्रे एंड ब्लू। अगर आप एक पंद्रह हजार रुपए के रेंज के अंदर कोई अच्छा सा कॉलिंग टैबलेट लेना चाहते हो या फिर आप Realme Pad mini tablet को लेने की सोच रहे हो या फिर ले चुके हो, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप इसके अंदर सिम कार्ड लगा करके किस तरीके से कॉलिंग कर सकते हो। पहले मैं आपको बताऊंगा ऑडियो कॉलिंग का, फिर मैं आपको इसके अंदर वीडियो कॉलिंग भी करके दिखाने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखना, काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। चलो गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अनिमेश एंड आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों Realme Pad mini tablet जो है ना, मतलब मेरा फेवरेट बन चुका है। तो अगर आपको इस टैबलेट के ऊपर सारे वीडियोस देखने हैं मेरे चैनल पे, आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा डेडिकेटेड, जिसके अंदर इस टैब के ऊपर मैं जितने भी वीडियोस आपको मिलने वाले हैं, अभी तक जो मैंने बना रखा है, जो मैं बनाने वाला हूँ, सारे वीडियोस आपको एक जगह पे मिल जाएगा। तो ये वाला प्लेलिस्ट चेकआउट कर लेना Realme Pad mini tablet का। दोस्तों इससे पहले कि मैं आपको इस टैब का Calling Test करके दिखाऊं, सबसे पहले मैं आपको इस प्रोडक्ट का एक ब्रीफ इंट्रो देता हूं ताकि आप में से जितने भी नए व्यूअर हो जिनको नहीं पता है उनको पता चल सके। Realme Pad mini नाम है इस टैब का। Realme के दो तीन टैब्स आते हैं, ये मिनी वाला टैब है, इसका एक आता है Realme Pad and एक आपको आता है Realme Pad X करके। तो तीन चार मॉडल्स हैं। तो ये जो है Realme Pad mini tablet है, काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में आता है। सबसे पहले आपको बताता हूँ इसके वेरिएंट्स कितने आते हैं। तो इसके आपको टोटल चार वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। पहला वेरिएंट है three G B RAM, thirty two G B storage, WiFi only. फिर उसका सेकंड वेरिएंट आता है three G B RAM, thirty two G B storage plus SIM card वाला फीचर। एंड आपका थर्ड वेरिएंट आता है four G B RAM, sixty four G B storage and WiFi variant. And आपका आता है लास्ट वाला four G B RAM, sixty four G B storage and WiFi के साथ साथ सिम कार्ड भी लगा सकते हो। तो ये वही वेरिएंट है, top of the line variant, जो टॉप मॉडल है वो मैंने परचेज किया था। काफी डिसेंट टैब है, एल्यूमिनियम बिल्ड बॉडी देखने को मिल जाता है, मेटलिक बैक के साथ आता है, काफी ज्यादा स्लीक टैबलेट है, हाथ में पकड़ोगे तो काफी ज्यादा प्रीमियम सा फील होता है। वेट बैलेंसिंग भी काफी अच्छे तरीके से किया गया, आप देख सकते हो मैंने इस तरह के सेंटर पे पकड़ के रखा है, काफी अच्छे से बैलेंस्ड है। इसके अंदर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं, तो इसके अंदर मूवीज देखो, वेब सीरीज देखो, म्यूजिक सुनो, काफी ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस रहने वाला है। फ्रंट में आपको मिल जाता है एट पॉइंट सेवन इंचेस का स्क्रीन साइज, ये एक एच डी स्क्रीन है। इसके अंदर आपको माइक्रोफोन जैक भी देखने को मिल जाता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का, तो इसके अंदर आप हेडफोन्स भी लगा सकते हो। एंड आपको डुअल कैमरास मिल जाते हैं, एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा, फाइव मेगापिक्सल का selfie camera, type C port के साथ आता है, टाइप सी चार्जिंग के सपोर्ट करता है, ओटीजी भी टाइप सी वाला लगने वाला है। एंड साइड में आपको सिम ट्रे देखने को मिलेगा। अगर आप सिम वाला वेरिएंट नहीं भी लेते हो ना, तो आपको मेमोरी कार्ड वाला वेरिएंट मिल ही जाता है जिसके अंदर आप मेमोरी कार्ड डाल सकते हो। तो अगर इफेक्टिव प्राइस की बात करें ना, three G B RAM thirty two G B storage वाला, तो उसका नॉर्मल डेज पे प्राइस रहता है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन अगर सेल पे आप लोग ना तो बहुत लोगों को दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है जब उसका प्राइस नौ हज़ार हो जाता है, तो आपको आठ हज़ार एक सौ रुपये के अराउंड आसानी से मिल जाएगा फ्लिपकार्ट या अमेजोन जिस भी वेबसाइट से आप लेना चाहोगे। अगर आप three G B RAM thirty two G B storage and WiFi plus SIM card वाला लेते हो ना तो आपको दस हज़ार के अराउंड मिल जाता है सेल के अंदर। बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, इसका परफॉर्मेंस काफी तगड़ा है, Unisoc T six one six processor के साथ आता है। तो इसके अंदर कॉलिंग करने के लिए सबसे पहला चीज जो आपको करना है, इसके अंदर आपको सिम कार्ड लगाना जरूरी है। साइड में आपको सिम कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, इस तरीके से जैसे आप इसे ओपन करोगे किसी भी सिम इजेक्टर से तो ये ट्रे ओपन हो जाएगा एंड इसके अंदर आपको देखने को ऑप्शन मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा। अभी आपको यहाँ पे एक सिम नजर आ रहा है, एयरटेल का सिम कार्ड मैंने लगा रखा है एंड आपको एक सिम कार्ड के साथ ही साथ यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है, दिख रहा है मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन, यानी कि या तो आप दो सिम कार्ड लगाओ या फिर आप एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड इसके अंदर लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मेमोरी कार्ड नहीं लगा रखा है, सिर्फ और सिर्फ एक सिम कार्ड मैंने इसके अंदर डाल रखा है। जियो, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, जो भी आपके नेटवर्क प्रोवाइडर है, फर्क नहीं पड़ता है। इस टैब के अंदर आप कोई सा भी फोर जी सिम कार्ड लगा के यूज कर सकते हो कॉलिंग एंड इंटरनेट के लिए। तो मैंने यहाँ पे एयरटेल का फोर जी सिम कार्ड लगा रखा है। तो अच्छी बात है कि अगर आप इससे अपना प्राइमरी डिवाइस भी बनाना चाहते हो ना, कॉलिंग वॉलिंग करने के लिए, सिम कार्ड विम कार्ड लगा के बात करने के लिए, तो इस डिवाइस के अंदर वो पॉसिबल है। पहला चीज़ जो मैं आपको यहाँ पे अलर्ट दे देना चाहूँगा कि क्या है ना, आप जैसे फ़ोन पे बात करते हो तो यहाँ पे एक छोटा सा स्पीकर रहता है, ईयरपीस रहता है। तो जब आप बात करते हो कान में इस तरीके से टच करके बात करते हो, लेकिन इस टाइप के अंदर आपको कोई भी ईयरपीस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि डुअल स्पीकर्स है। तो आप एकदम लो वॉल्यूम करके बात करोगे ना तो इट will feel like कि ईयरपीस पे ही बात कर रहे हो, लेकिन थोड़ा लाउड रहता है। अगर आप चार पांच दोस्त मिलकर बैठे हुए हो या फिर फैमिली में सबके साथ बैठे हुए हो या फिर आउटडोर में भी कहीं पे हो, तो आप किससे क्या बात कर रहे हो ना वो सामने वाला सुन सकता है। मिनी टैबलेट है बट फिर भी इतने बड़े टैब से आप इस तरीके से होल्ड करके बात तो नहीं करोगे। कितनी देर तक आप बात करोगे? थोड़ी देर के लिए तो आप बात कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा देर आप इस तरीके से पकड़ोगे तो आपको हाथों पे दर्द होगा ना, काफ़ी ज़्यादा अजीब सा लगेगा, अजीब सा दिखने भी वाला है। तो उसके लिए कंपनी ने यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस प्रोवाइड किए हैं। पहला चीज, आप जब फोन में किसी से बात करोगे तो कॉल डायरेक्टली यहाँ पे स्पीकर पे चला जाता है। अगर आप कंफर्टेबल हो स्पीकर पे बात करने के लिए तो आप स्पीकर पे बात कर सकते हो। सेकंड, इस टैब के अंदर आपको मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक। तो अगर आप वायर वाला हेडफोन लगाना चाहोगे तो उसे लगा करके भी इसके अंदर आप कॉलिंग कर सकते हो। वायर वाला हेडफोन आपको पसंद नहीं है तो आप कोई सा भी इस तरीके का ब्लूटूथ नेकबैंड यूज कर सकते हो, जो भी आप यूज करते हो। अगर आपको ब्लूटूथ हेडफोन्स लगाना पसंद है तो आप इस तरीके के नेकबैंड यूज कर सकते हो एंड वायरलेसली आप इससे कहीं भी रख करके कॉलिंग पे रह सकते हो, जिससे भी आपको बात करना है आप आसानी से बात कर सकते हो। जो भी मीडिया देख रहे हो, जो भी एंटरटेनमेंट का मूवीज देख रहे हो, कुछ भी देख रहे हो, आप इस तरीके के नेकबैंड यूज कर सकते हो। और अगर आपको ये भी नहीं पसंद, आप ये भी नहीं लगाना चाहते हो, ये भी आपका प्रेफरेंस नहीं है, तो आपको कुछ इस तरीके के टी डब्ल्यू एस मिल जाते हैं, ट्रूली वायरलेस ईयरफोन्स, जिसके अंदर आपको कोई भी वायर नहीं है। सिंपल आप इस तरीके से निकालो एंड आराम से इस तरीके से कनेक्ट करके आप ब्लूटूथ कॉलिंग कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर आपको इस टैब के अंदर ना मिल जाता है ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट एंड कुछ इस तरीके से आप बात कर सकते हो। यहाँ पे अपना काम करते रहना, क्रॉल करते जाओ, आराम से यहाँ पे आप कॉल पे भी रह के बात कर सकते हो। तो गाइस सिम वाला वेरिएंट अगर आप लोगे तो उसके अंदर आपको इस तरीके का एक ऑप्शन मिल जाएगा डायलर का, जिसके अंदर आप किसी का भी नंबर डाल के बात कर सकते हो। कॉन्टैक्ट कैप भी मिल जाएगा, जिससे आप यहाँ पे जो भी सिम कार्ड पे नंबर सेव करोगे, फ़ोन जो भी इसकी स्टोरेज पे सेव करोगे, सब कुछ यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप किसी भी किसी भी वे में आप यहाँ पे बात कर सकते हो। तो अगर आप बात करोगे तो इस तरीके से स्पीकर में बात कर सकते हो, या फिर आप वॉल्यूम को एकदम रेड्यूस कर दोगे ना तो एकदम कम साउंड हो जाता है, सुन सकते हो।
वैलिडिटी के लिए एक दबाएं। अपना प्रीलोडेड नंबर जानने दो दबाएं। किए गए आखिरी रिचार्ज की जानकारी एसएमएस द्वारा पाने के लिए तीन दबाएं। बैलेंस डिडक्शन की जानकारी के लिए चार दबाएं।
या हेलो या
अपने बेहतरीन ऑफर को जान।
तो मैंने यहाँ पे एक नंबर डायल किया है, कॉल पे करते हैं। हेलो हेलो,
अरे अरे बोलो।
हाँ आवाज़ कैसे जा रहा है?
ठीक आ रहा।
अब बताओ अब कैसा आवाज़ जा रहा है?
जोर से आ रहा है।
ज़ोर से ही आ रहा है।
हाँ।
और सामने से बोलेंगे तो अब कैसा आवाज़ जा रहा है?
अभी ठीक आ रहा।
मतलब प्रॉपर आवाज़ जा रहा है ना, कितने भी डिस्टेंस से हम बात कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
अच्छा क्या कर रहा है बताओ, कुछ बताओ अपना। यहाँ पे टेस्टिंग कर रहे हैं Realme Pad Mini का कि किस तरीके से ऑडियो कॉलिंग हो पाता है।
ओ हेलो हेलो। हाँ निमेश कैसा हो?
मतलब ऑडियो बिल्कुल क्लियर है ना, कोई भी दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ क्लियर।
ठीक है, अब वॉल्यूम हम थोड़ा घटा रहे हैं, एक सेकेंड। हेलो हेलो, अभी कैसा आवाज़ जा रहा है? हेलो,
ठीक ठीक आ रहा।
हाँ कुछ बोलो अपने साइड से, कुछ भी बोल सकते हो,
हेलो हेलो। हाँ निमेश।
बोल दो बोल दो, लाइक कर दो वीडियोस, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, बोलो बोलो बोलो।
हेलो हाँ इसका वीडियो को लाइक कर दे कमेंट कर दे सब्सक्राइब।
ठीक है ठीक है।
This call is now being recorded.
तो देख सकते हो गाइस, मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड बटन को दबाया तो this call is now being recorded आया, और तुमको सुनाई दिया ना कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है ये वाला।
हाँ।
ठीक है, तो देखा आपने, मैंने यहाँ पे फुल वॉल्यूम पे भी बात किया, काफ़ी इजीली बात हो रहा है, कम करके भी बात किया, काफ़ी आसानी से बात हो रहा है। मैं यहाँ पे दूर रख के भी बात किया मैंने तो उसे भी क्लियर आवाज़ जा रहा है, और सामने से भी करके बात कर रहा हूँ तो काफ़ी अच्छे से आवाज़ जा रहा है। बिल्कुल लाइव था, उसे पता नहीं था कि मैं उसे फ़ोन करने वाला हूँ, बिल्कुल ओरिजिनल रिएक्शन मिला। तो मैंने यहाँ पे कॉल अभी लगा दिया है, इसके अंदर कॉल मैंने पिकअप कर दिया है। अब करते कि मैं टैब को लेकर के जाता हूँ बाहर, एंड जो भी मैं बोलूँगा आपको यहाँ पे इसके स्पीकर पे सुनाई देगा, तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसका जो माइक क्वालिटी है वो कितने क्लियर का आपको माइक क्वालिटी देखने को मिलता है। ठीक है,
Hello hello guys, hello hello hello, mic check, hello hello. तो गाइस अभी मैं जो ये टैब से बात कर रहा हूँ ना, आपको यहाँ पे जो ऑडियो का क्लैरिटी मिल रहा है, ये मैं बोलूंगा ऑलमोस्ट 15 सेंटीमीटर का जो स्केल आता है, इतने डिस्टेंस से मैं अभी बात कर रहा हूँ। एंड आपको आइडिया मिल होगा किस तरीके से यहाँ पे आप बात कर सकते हो। मैं नॉर्मल टोन पे बात कर रहा हूँ, ना मैं ज्यादा हाई बोल रहा हूँ ना ज्यादा कम बोल रहा हूँ। एंड अब मैं क्या है ना, मैं अपने कान के पास लाता हूँ एंड अब जो बात करूंगा ना तो आपको पता चलेगा कि अगर आप इसे एज अ मोबाइल फोन बात करते हो कान पर सटा करके तो किस तरीके से आवाज जाएगा सामने वाले को।
सो हाय गाइस, अभी जो आप ये आवाज़ सुन रहे हो ना, ये मैं सेम टोन पे बात कर रहा हूँ एंड अभी मैंने इसे अपने कान पे लगा लिया है एंड अभी आपको किस तरीके का आउटपुट मिल रहा है ये आप ही सुन सकते हो, ये मुझे एडिटिंग करके पता चलेगा। इस पे कोई भी एडिट नहीं होने वाला है, कोई भी वॉइस पे चेंजेस नहीं होने वाला है। एज इट इज जो रॉ ऑडियो यहाँ पे आपको सुनाई दे रहा है वही आप यहाँ पे सुन पा रहे हो।
सो गाइस, इसके अंदर आपको मैंने दिखाया कि किस तरीके से आप यहाँ पे वॉइस कॉल तो कर ही सकते हो। अब क्या है ना, इसके अंदर अगर आप वीडियो कॉलिंग करना चाहोगे तो आप डायरेक्टली वीडियो बटन पे क्लिक करके भी कॉल कर सकते हो इसके डायलर से। और अगर आप थर्ड पार्टी कॉल करना चाहोगे किसी भी ऐप के थ्रू, मान लो व्हाट्सएप कॉल करना है आपको, स्टार्ट पे करेंगे एंड चलो देखते हैं इसके अंदर कॉल आएगा भी। आंसर का ऑप्शन आ रहा है, आंसर पे क्लिक करेंगे एंड सेटिंग्स में जाके यहाँ पे इसे परमिशंस हमें अलाउ कर देना। यहाँ पे परमिशंस नहीं दिया गया है कैमरा का आई गेस। अब आंसर पे क्लिक करते हैं। तो गाइस इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कॉल लगा दिया है, वीडियो कॉल कर दिया है। अब मैं आपको थोड़ा सा एंगल चेंज करता हूँ ताकि आपको यहाँ पे नजर आए अच्छे से। सो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो मैं टैब को इस तरीके से खड़ा कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको मेरे फ़ोन पे आउटपुट मिल जाएगा कि किस तरीके से इसके अंदर आपको कैमरा देखने को मिलता है। तो इसके फ्रंट पे ना आपको 5 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है। तो वही 5 मेगापिक्सल का ये क्वालिटी आपको नज़र आ रहा है, जो कि मैं बोलूँगा काफ़ी डिसेंट क्वालिटी का है। ये जो मेरा Samsung Galaxy F twenty three five G mummy का, इसका आप क्वालिटी बल्कि टैब में देख सकते हो हल्का फटा फटा सा आ रहा है, लेकिन फ़ोन के अंदर आप देख सकते हो मेरे टैब के थ्रू काफ़ी क्लियर जा रहा है वीडियो का क्लैरिटी। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और अगर मैं आपको बड़े स्क्रीन करके दिखा दूँ ना तो ये रहा। तो यहाँ पे अभी आप जो ये आउटपुट देख रहे हो ना, ये मेरे अपने टैब का है। हो सकता है मम्मी के फ़ोन पे मोबाइल डाटा यूज़ हो रहा है, इसके अंदर वाईफाई कनेक्ट है इसलिए ज़्यादा स्मूथ जा रहा है। तो अगर आप बात करोगे तो इस तरीके से कुछ आपको क्लैरिटी मिलने वाला है। वाईफाई पे आपको ज़्यादा स्मूथ क्लैरिटी मिलेगा और अगर आप 4G सिम कार्ड के थ्रू कॉल करते हो तो आपको हल्का सा क्लैरिटी में डिस्टॉर्शन देखने को मिल सकता है। तो ये बिल्कुल नॉर्मल सा चीज़ है। एंड इस तरीके से आप बात कर सकते हो वीडियो कॉलिंग इसके अंदर। अगर आप इसके अंदर स्काइप इंटरव्यू करते हो, अगर आप प्रोफेशनल यूज़ के लिए ले रहे हो, अगर आपको इसके अंदर कॉलिंग करना है, वीडियो कॉलिंग करना है अपने क्लाइंट्स के साथ, या फिर जो भी आपका नीड हो, जूम मीटिंग करना है, कुछ भी मीटिंग करना है, तो आप इसके थ्रू कर सकते हो। सो गाइज आपने देखा किस तरीके से आप Realme Pad Mini Tablet पे सीमलेसली, फ्लॉलेसली आप यहाँ पे voice calling and video calling का मजा ले सकते हो। अगर आप इसे एज अ प्राइमरी डिवाइस भी कंसिडर कर रहे हो ना लेने के लिए कि इस पे मैं अपने सारे काम कर लूंगा, पढ़ाई कर लूंगा, एंटरटेनमेंट देख सकता हूँ, इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स बना सकता हूँ इसके कैमरा से, इसके अंदर मैं गेमिंग कर सकता हूँ, इसके अंदर मैं कॉलिंग कर पाऊँ, तो सब कुछ ये आपको करके देने वाला है। सब कुछ आप इसके अंदर कर सकते हो। इससे अच्छा और डिवाइस आपको नहीं मिल सकता है। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा और इस टाइप से रिलेटेड क्या-क्या वीडियो देखना चाहोगे जरूर कमेंट करना, मैं आपके लिए डेडिकेटेड बना दूंगा। परचेस करना चाहोगे Best Buy Links आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके खरीद सकते हो। एंड जाते हुए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं बहुत जल्द, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।